हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैं आपके लिए दो कलर का बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसे आप बहुत आसानी से बना सकती हैं। अगर आप उल्टा सीधा बनाना जानती हैं तो इसे बहुत आराम से बना सकती हैं। देखिए, अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल कर लीजिए, ताकि जो भी हम वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और साथ ही साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी वीडियो देख सकें। तो चलिए मैं आपको इस डिज़ाइन को कैसे बता, बनाते हैं ये बताती हूँ। देखिए हमें क्या करना है इसमें, हम बॉर्डर की तरह बना लेंगे, दो उल्टा दो सीधा, दो उल्टा दो सीधा, इस तरह से हम अपना बॉर्डर की तरह तैयार करेंगे। और हमें ध्यान रखना है, हमें दो दो के हिसाब से ही फंदे करने हैं इसमें, यानी कि हमें जोड़े से फंदे रखने हैं और हमें दो सीधे दो उल्टे इस तरह से हमें बॉर्डर तैयार कर लेना है। यानी कि हमें छः सिलाई इसमें बेसिक तैयार करनी है। आप देख सकते हैं मैंने इसमें छः सिलाई बनाई हुई हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। तो हम ये छः सिलाई इस तरह से हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमें दूसरा कलर लगाना है इसमें। अब हम इसे अपना डिज़ाइन कैसे कंप्लीट करेंगे, देखिए ये हमारे सीधे फंदे आए हुए हैं तो इन फंदों को हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे और जो हमारे दो उल्टे फंदे हैं इन्हें इन्हें हम सीधा बना लेंगे। ये हमारे दो फंदे सीधे हैं तो इन्हें हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे, यानी कि जो हमारे दो सीधे फंदे आए हुए हैं इन्हें हम ऐसे ही स्लिप करेंगे और दो फंदे हम सीधे बना लेंगे। ये देखिए लास्ट में हमारे दो फंदे हमें ऐसे ही स्लिप कर लेने हैं। तो देखिए हमें उल्टी साइड कैसे बनाना है, सेम जैसे हमने आगे बनाया है उसी तरह से हम उल्टी तरफ भी बनाएंगे। दो फंदे हम ऐसे ही इन्हें स्लिप कर लेंगे और ये दो फंदे हमें बुन कर लेने हैं। उल्टी की तरफ हमें उल्टा ही बनाना है। जो हमने पहले फंदे छोड़े थे उन फंदों को हमें दोबारा भी छोड़ना है। इन फंदों को हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। तो देखिए हमें तीसरी सिलाई हमें सिर्फ सीधी सीधी बना लेनी है।
ध्यान रखना है, हमें छः सिलाई बॉर्डर की तरह तैयार करनी है और दो सिलाइयों में हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। हम हम तीसरी सिलाई सीधी सीधी बना लेंगे इस तरह से। अब देखिए हमें अपना डिज़ाइन हमें कैसे तैयार करना है दूसरा। जो हमने यहाँ पर सीधे बनाए हुए हैं, इधर हमें उल्टा बनाना है। ध्यान रखना है, जो हमने पहले फंदे सीधे बनाए थे, उन्हें हम दोबारा में उल्टा बनाएँगे, यानी कि सीधे की तरफ़ को हमारे उल्टे आएँगे, उल्टे की तरफ़ को हमारा सीधा आएगा। ये हमारा सीधा आया हुआ है तो इसके ऊपर हमें उल्टा बनाना है, यानी कि जैसे हमने पहले बनाया हुआ था, दो उल्टा दो सीधा, इसी तरह से हम बना लेंगे। सिर्फ ये ध्यान रखना है, जो हमारे पहले सीधे बने हुए थे उनके ऊपर हमें उल्टा बनाना है। ये देखिए, ये हमारा उल्टा आ रहा था तो इसके ऊपर हमारा सीधा आ रहा है, सीधे के ऊपर उल्टा आ रहा है। बस हमें यही ध्यान रखना है और इसी तरह से हम फिर से छः सिलाई कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हमें फिर से यही डिज़ाइन रिपीट करना है। तो मैं आपको एक बार और बताती हूँ, छः सिलाई पहले हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए, ये छः सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है, आप देख सकती हैं यहाँ से एक दो तीन चार पाँच और ये छठी सिलाई हमारी पूरी हो चुकी है। तो हमारा ये डिज़ाइन आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो हमने आपको पहले बताया था कि हमें सीधे के ऊपर उल्टा बनाना था, उल्टे के ऊपर हमें सीधा बनाना था। इस तरह से हम डिज़ाइन कम करेंगे अपना पूरा। तो देखिए, मैं आपको एक बार और बताती हूँ हमें कैसे बनाना है। पहले हमने सीधे फंदे छोड़े थे, तो अब हमें ये उल्टे फंदे बना कर लेने हैं, यानी कि हमें ये दो सीधे बनाने हैं। ये दो फंदे हमें सीधे इस तरह से स्लिप कर लेने हैं और ये हमें उल्टे फंदे बना कर लेने हैं। ध्यान रखना है, सीधे फंदे हमें ऐसे ही स्लिप करने हैं और जो दो हमारे उल्टे बने हुए हैं उन्हें भी हम सीधा बना लेंगे।
सेकंड सिलाई और उल्टी, यानी कि दो हमें बना कर लेने हैं। जो हमने पहले फंदे स्लिप किए थे उन्हें हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। ये हमारा आठ आठ सिलाइयों में डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। और हमें उसके बाद हमें पहली सिलाई सीधी सीधी निकालनी होती है। ये देखिए, ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब हमें कैसे बनाना है, जो हमारे इधर सीधे फंदे आए हुए हैं, इधर हमें उल्टा बनाना है और सीधे के ऊपर हमें उल्टा बनाना है, यानी कि हमें उल्टे के ऊपर ये इधर हमारा पहले सीधा आया हुआ था तो हमें इसके ऊपर उल्टा बनाना है। देखिए, इधर हमारा ये उल्टा आया हुआ है तो हमें इधर सीधा करना है। तो ये हमें उल्टे के ऊपर इस तरह से धागा पलट कर हमें दो सीधे बनाने हैं। ध्यान रखना है हमें, सीधे के ऊपर हमें उल्टा बनाना है और उल्टे के ऊपर हमें सीधा बनाना है। इसी तरह से हमारा डिज़ाइन दोबारा से शुरू होगा। और फिर से हमें छः सिलाई निकालनी होंगी और दो सिलाई हमें बनानी होती है। दो फंदे हम स्लिप कर लेते हैं, दो बुनकर ले लेते हैं। तो इस तरह से हम डिज़ाइन कंप्लीट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे चार सिलाइयों में बना सकती हैं, जिस तरह से मैंने छः सिलाई निकाली है। तो इस तरह से हम ये बना लेंगे। देखिए, बहुत ही प्यारा पैटर्न बनकर आता है इसका। तो चलिए, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि हम आपको और बेहतर समझा पाएँ। तो मिलते हैं आपसे हम अपनी अगली वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।